कुरोना वाइरस के पार तेज चौबिस घेंटों में कुरोना वाइरस का शिकार होने वाले मसीहां की तादाद पांच हो गई लाहूर में दो हंगू फैसलाबाद और गुच्णावाला में एक एक डॉक्टर जान की वाजी हाल गया पी-एम में गुच्णावाला ने सीनियर डॉक्टर की मौत पर रज्ज औ गम का इज़ार करते हुए यौमे सियाह मनाया लाहूर जर्नल है वो यह है कि क्या मैयत को गुच्छ तो इस सिल्सले में किसी तरह की कोई ममानियत नहीं है आप बहुत इहतियाती रवया अपनाते हुए मैयत को गुसल भी दे सकते हैं जो के हमारे मजभ में जो तरीका है उसके मताबब जिन लोगों के ये काम सपूर्द किया जाए कि मैय इसे मास् को भी दे सकते हैं उकलChrолод में को बठना जाहिए झाहिए निको गुद बाहर एंका नहीं एंका तो आपको इस ब्रचा पाना चाहिए मझना जाहिए तरहको ग। läh痱 है पैना घरूर्प मास्क पहेना जाहिए उनको पहन को था तरह को आप पैनने जाएं थार थार म परज़ा कहते हैं करोना से वफात पाने वाले शख्सकों इत्याती तदाबीत के साथ घुसल दिया जा सकता है। चीफ जिस्स बलुचिसान हाइकोर जिस्स जमाल खान मंदोखेल का करोना वाइरस का टेस्ट मस्बता गया जिसके बाद वाइसूलेशन में चले गए तरजमान के मताबिक चीफ जिस्स घर से ही आहम अदालती अमूर से रन्जाम दी रहे हैं और इनकी हालत बेहतर हो रही है। वजिर इतलाज शिबली फरास कहते हैं सफ्ट लॉक्टाउन की तरफ जाने का कोई फॉरी इरादा नहीं है। मुल्क में मौशी सरगर्मिया जारी रखने की जरूरत से मतालिक हुकूमत या वजिर इतलाजम के जहन में कोई कन्ट्यूयन नहीं। पंचाब असम्पली का इजलास पांच जून को निजी होटल लाहूर में तलब कर लिया गया। पाकिस्तान में करोना से मजीद 57 मरीजों का इंतिकाल तादाद 1317 हो गई। मजीद 2636 अफराद में वारिस की तश्खीज मरीजों की तादाद 6408 तक जब पहुची सिंद में 396, पंजाब में 410, खैबर पखतूरुखा में 432, बलोचिस्तान में 43, गिलकित बलतिस्तान में 9, आजाद कश्मीर में 5, और इसलामबाद में 22 मरीजों का इंतिकाल क्रोना दुनिया भर में 3,62,000 इनसानी जाने निगल गया, मरीजों की तादाद 69, 5,000 से तजावज, अमरीका में 1,3,000, बरतानिया में 37,837, इटली में 33,142, स्पेन में 27,119, फ्रांस में 25,662, भारत में 4,711, और बराजील में 26,464, अमबाद अवाम के लिए खुशखबरी, ओग्रा में पेट्रोलियम मस्नुआत की खेंतों में 11 रुपे तक की कमी समरी वजारत पेट्रोलियम को बिजवा दी, पेट्रॉल 7 रुपे 6 पैसे और मट्टी का तेल 11 रुपे 88 पैसे, लाइट तीजल 9 रुपे 37 पैसे, जब के अवाम के लिए खेंगा करने के तिफारिश, एक तसाब अदालत ने तो उशा खाना रेट्रेंस में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के वारेंट गिरफदारी जारी कर दिये, जबकि आसफ जरदारी को आज हाजरी से इसस्टना मिल गया, 11 जून को तरफ नैब की चानि ने काम किया, नैब जादा हूँ, नैब जादा नहीं, वजीर आजम कुछ सूबों का नहीं, पूरे मुलक का होता है, बतौर स्पीकर और वजीर आजम हमेशा अदलिया का इहतराम किया. विफाकी हकुमत ने करोना की सूरत हाल के बेशे नजर, 31 मई के बाद, लौक डाउन की सूरत हाल के हवाले से अहम फैसलों के लिए कौमी राबिदा का इजलास तेलिब कर लिया, वजीर आजम इमरान खान इजलास की इस्तादारत करेंगे, जिनके विफाकी वुज़रा, व मतलिका हुकाम शरीक होंगे, इजलास में असकरी हुकाम और एंडी एम मेखे माहिरीं ब्रीफिंग देंगे, पंजाब और खैबर पक्तूर खामें ईद से पहले वला लौक डाउन शेडियूल बहाल कर दिया गया, दोनों सूबों में आज से इतवार तक बाजार बंद रहे पीर से जम्राथ सुब्द नौ से शाम पांच बजे तक कारोबार की अजाज़त होगी अवाम के लिए खुश खबरी महमई रेलवे का 31 मई के बाद दी एडवांस बुकिंग जारी रखने का फैस्ता लौक डाउन के दौरान चलाई जाने वाली 15 ट्रेनों की एडवांस बुकिंग जारी रहेगी ट्रेनों की टिकेट्स के बुकिंग ऑफिसेज सुब आठ से राद आठ बजे तक खुले रहेंगे नोटिफिकेशन बिचारी सद्राल पाकितान प्राविट स्कूल डिस्सोसियेशन काशिफ वर्जा नहीं हुगोमत से यकुम जून से स्कूल खोलने का मुतालिबा कर दिया कहते हैं धाई करोड बच्चा पहले ही स्कूलों से बाहर है पांच करोड बबा की वज़ा से घर में हैं 15 लाद टीचर स्कूलों के लॉक्टाउन की वज़से मुतासिर हुए हुकूमत हमारे साथ एसो पीस पर मुजाकरात करे अगर स्कूल नहीं कोलने तो असातिजा को तनकाहें दे कराची में तैयारा हादिसे की तहकीकाद चोथे रोज बिजारी फ्रांसिसी टीम का एक बार फिर जाए हादिसा ख़तोरा साथ रोज बाद पचास मयदें वुरसा के हवाले कर दी गई तैयारा हादिसा केस में शोहदा के लवाखें को मुआवज़ की अदाएगी शुरू कर दी पहले मरहले में च्छती सफरात को मुआवज़ा अदा कर दिया गया नरजवाने पिया ये का कहना है कि च्छती सफरात को दस लाग फीकस मुआवज़ा अदा कर दिया गया है बकिया मुसाफिरों के वुरसा को भी एक दो दिन में मुआवजा अदा कर दिया जाएगा सौधी हुकूमत का उम्रा और जियारत पर पाबंदी बरकरार रखने का फैसला सौधी वजारत हज का कहना है कि आहिस्ता आहिस्ता मामूलात जिन्दगी बहाल कर रहे हैं आलमी सथा पर सूरत हाल बेहतर होने पर मजीद फैसले किये जाएंगे अक्वाम मुट्धा की अम्रा पौच का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है अम्र मिशन में पाकिस्तान का मिसाली के दाथ दो लाग से जायद जवानों और अफसरों ने अम्र में हिस्ता लिया 24 अफसरान और 157 जवान शहीद हुए पाकिस्तान अम्र मिशन में खातीन को भेजने वाला वाहिद मुल्क है पाकिस्तान जू एनो चार्जर के दाहद आलमी अम्र के लिए काम जारी रखेगा और इस मकसद के हसूल के लिए इसका अज मुस्ताहिकर रहेगा पाकिस्तान बहादर अम्र फोर्सिस की कुर्बानियों के जजबे की जात मनाता है अम्र के प्यामबर दुन्या में इनसानियत के खित्मत में मस्रूफ है अम्र फोज के आलमी दिंपर आर्मी चीफ जेर्नल कमर जावीद बाजवा का पेगाम नौर्वे में फसे पाकिस्तानी शेहरियों को वतन वापस लाने के लिए पी आई एक की खुसूसी परवाद इसलामबाद से रवाना कौमी एरलाइन पाकिस्तानियों को लेकर रात को वापस पहुंचेगी लाग डाउन में पिसे अवाम पर बिजली गिराने की तैयारिया यूनिट में दू रुपे तक इसाफा पनतवक्खे अवाम पर 162 अरब रुपे का इसाफी बोज़ बढ़ेगा नेपरा फैसला 3 जून को करेगा विफाकी बज़ट 12 जून को पेश किया जाएगा करोना वारस के बाहिए तमाम अफ़दाफ कम रखने का फैसला हजम में 10 पीसद इजाफिक की तजवीज आलमी मालियाती अधारे समय दीगर अधारों को एतमाद में लिया जाएगा मुल्क भर में रवां हफ़ते के आखरी का रुबारी जूस के दोरान अमरीकी टॉलर एक मरतबा फिर बुलंदियों की तरफ जाने लगा ओपन मार्कीट और इंटर बेंक में बिलतर्तीब अमरीकी करणसी एक रुपया सत्तर पैसे और एक रुपया बारा पैसे मेंगा हो गया हौमी टीम के बॉलिंग कोच और साबिक पास्ट बॉलर वकार यूनस का ट्विटर अकाउंट एक बार फिर हैक हो गया दिलबरदाश्टा होकर सोशल मीडिया ही छोड़ने का ऐलान कर दिया हैकर ने नाजेबा वीडियो लाइक की मुझे अपनी फैमिली ज्यादा अजीज है आएंदा सोशल मीडिया इस्तिमाल नहीं करूंगा डी ट्विंट्री वर्लकप कब होगा आई सी सी के इस्टास में पैसला ना हो सकादस जून के इस्टास में दोबारा गोर किया जाएगा आई सी सी अराकीन का क्रिकेट बूर्ड से मुझाहरत जारी रखने का पैसला लदाख में गेर कानूनी तामिरात पर भारत को लेने के देने पड़ गए चीन ने कश्मीर के इलाके उपसाए चन पर भी पौजी कुट बढ़ा दी लदाख में भारत और चीन तनाजा शुरू हुए एक हफ़ता गुज़र चुका अमरीकी रियासत मेने सोचा में सियाफवाम शक्स की पूलिस के हाथों हलाकत के खिलाप मुसाहिरों का सिलसला जूर पकड़ गया मुझतिल अफराद ने कई गार्डनों और दरजनों इमलाक को आग लगा दी फसादा 46 वरस साला जूर्ज को दिन दिहाडे सड़क पर तश्चदूत का निशाना बना कर खलाक करने पर शुरू हुए गवरिनर ने ने नेशनल गार्ड्स को भी तलब कर लिया अमरीका में साद डानल्ड टरम्प का दोर इस्थार राहे की आजादी के लिए बस्तरीन दोर रहा इस वक्त की ताजा मिसाल उस वक्त सामने आई जब मेनी पुलीस में मुझाहरों की कवरिज करने वाले सहाफी को लाइव रिपोर्टिंग के दौरान गिरिफ्तार किया गया सहाफी अपनी गिरतारी की वज़ा पूचता रहा पुलीस एहलकार खामोशी से हद्कडी लगा कर ले गए अमरीकी सदर जोर्नल टरम्प ने सोशल मीडिया को जाबता अखलाग का पाबंद करने से मतलिक सदार्थी हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिये अमरीकी सदर की समाजी राबितों की वेबसाइट च्वीचर को बंद करने की धंकी सोशल मीडिया की अजानादारी को खत्म करेंगे और महकमे मौसमियाद की पंजाब और सिंद में आज से मुसलाधार बारिशों की पेशकोई इसलामबाद के कुछ इलाकों में बारिश से मौसम खुशकवार पंजाब के मुख्लिफ इलाकों में अगले पांच रोस तक बादल वरसेंगे शुमाली मश्रकी बलोटिस्तान में भी बारिशों का इमकान